कुछ लोग एक गाड़ी पर अटेक कर दीती हैं और गाड़ी को चारों तरफ से गेर लिया जाता है लेकिन एक एजेंट गाड़ी से बाहर आकर उन लोगों पर फारिंग करके उन्हें मारने लगता है साथ साथ एक लड़की भी उन लोगों पर फारिंग कर रही होती है अब ना तो किसी का डर हो और ना ही कोई पेंद हो ना कोई पश्तावा हो और उनका ये प्रोग्राम सक्सेस्फुल भी हो गया लेकिन जैसे इस बारे में गौर्मेंट को पता चल गया तो फॉरण ही इस प्रोग्राम को बंद करवा दिया गया फिर कुछ टाइम बाद फिर से कु की बेटी केटिया के बारे में पता चलता है अब उस सेनियर डॉक्टर को पूरा यकिन था कि वो डॉक्र लिट्वेंगो की बेटी केटिया के जरी उन तक जरूर पहुन जाएंगे इसे लिए वह लोग केटिया को ढूरना शुरू कर देते हैं इसके बाद ये कहाने दूसरी लोकेशन पर पहुंचते हैं लेकिन पिर कुछ दिल बात उसे पता चलता है कि यहां पर मुझूद जितने भी लोग थे उन सब को मार दिया गया है तब पीछे मुड़कर देखने पर उसे वहां पर एजेंट 47 दिखाए दीता है और यहां पर हम जान पाते हैं कि ए एजेंट 47 जानता था कि यह डॉक्टर काफी टाइम से डॉक्टर लिटवैंको की बेटी केटिया को ढून रहा है इसलिए वो सेनियर डॉक्टर से केटिया की लोकेशन की बारे में पोचता है लोकेशन पता चल जाने की बात जो 47 वहां से जा रहा था तह वो डॉक्टर कब करने की बाद सारे गार्स उस रोम में जाने लगते हैं उस रोम में जहां पर 47 था लेकिन 47 बड़ी असानी सी उन सब को मार कर वहां से निकल जाता है नेक सीन में हम एक और्गनाइजेशन के हैड को देखते हैं और यहीं वह इंसान है जो अपने फाइदी के लिए एजेंट्स बनाने वले प्रोग्राम को दुबारा से शुरू करना चाहता है और जब इस हैड को डॉक्टर के मरने की बारे में पता चलता है तो वह भी अपने आदमियों को कैट्या की बीचे लगा देता है नेक सीन में हम वर्लिन जर्मनी का सीन दीखते हैं जहां पर हमें कैट्या दि जादे उसे उस आदमी को डूरने पर फॉर्स कर रही थी इसके बाद कैट्या जो अपने रूम की तरफ जाने लगती है तब हमें काट्या को देखते हैं जो कि उसका पीछा कर रहा था और उस पर नजर भी रख रहा था तब एक स्ट्रीट से गुजरते हुए कैट्या को प फिर होटल की एक रूम में पहुचने के बाद 47 कैट्या को डूरना शुरू कर दीता है फिर कुछी देर के बाद वो कैट्या की लोकेशन को ट्रेस कर लेता है और तब ही 47 की बोस उसे कांट्रक्ट करती है यहां उन दोनों की बातों से हमें पता चलता है कि 47 की बोस ने उसे दो लोगों को मानने का कॉंट्रक्ट लिया है लेकिन वो दो लोग कों थे इस बारे में फिलहाल हमें भी पता नहीं चल पाता अब लोकेशन ट्रेस करने की बाद 47 पूरन कैट्या को डूरने के लिए निकल जाता है दूसरी तरफ कैट्या को पहले ही इस बात का अंदाजा ह हो जाता है कि कोई इंसान उसे डूरता हुआ यहां पर आ रहा है इसलिए वो अपने पास मुझूद सारे इंपॉर्टन डॉक्यूमेंट्स लेकर वहां से निकल जाती है लेकिन वहां मुझूद एक मैप को देखकर 47 को अंदाजा हो जाता है कि कैट्या आगर किस तरफ गई कि जो आदमी तुम्हारे पीचे पड़ा हुआ है वो तुम्हें मारना चाहता है और मैं तुम्हें बचाने के लिए यहां पर आया हूं तब यह संकर कैट्या उसे पूछ दिया कि आगर कोई मुझे क्यों मारना चाहेगा कि तभी 47 भी यहां पर पहुंच जाता है तर जो उ एक एमबैसी के सामने जाकर हवा में फारिंग करने लगता है जिसकी वजह से वहां पर मुझूद सेक्यूर्टी इन्हें अरेस्ट करकी अंदर ले जाती है तब यह देखकर 47 वहां से निकल जाता है अंदर मुझूद ऑफिसर कैट्या से सवाल जवाब करने लगते हैं तब 47 जान भुच कर अपनी गन्स लेकर एमबैसी के अंदर आ जाता है इसलिए वहां पर मुझूद गार्ड्स उसे हैंडकफ्स लगा कर अरेस्ट कर लीते हैं अब 47 ने ऐसा इसलिए किया होता है ताकि वह किसी भी तरह करके इस एमबैसी में घुस सके 47 को अरेस्ट करने की अब क्योंकि 47 की हाथ बंदे हुए थी इसलिए सामने वाला आफिसर बड़ी ही बेफिक्री से 47 की गन को टेबल पर रख देता है यहां मौका मिलते ही 47 बड़ी ही चलाकी से खुद को अजाद करवाने में काम्याब हो जाता है इसके बाद 47 वहां पर मुझूद गार्स को मार जाता है जोन पुलिस की गाड़ी में बैठ कर वहां से निकलने की कोशिश करता है उदर 47 को हम सेड़ियां चड़ते हुए देखते हैं उदर गाड़ी में कैटिया की पूछने पर जोन उसे बताता है कि जिस आदमे को तुम ढून रही हो उसका नाम लिट्वैंको है और वह आदमी कोई नहीं बलकि तुम्हारी फादर है जोन उसे बताता है कि काफी सालों पहले तुम्हारी फादर ने एक प्रोग्राम शुरू किया था जिसमें उन्हों ने ऐसी खतानाक एजंट्स या पिर कहें के किलर तयार किये थे जिने ना तो डर लगता है और ना ही कोई दर होता है वो ये भी बताता है कि कुछ लोग फिर से इस प्रोग्राम को शुरू करना चाहते हैं और सिर्फ तुम्हारी फादर ही है जो उन लोगों को रोक सकते हैं और वो लोग तुम्हारे जरिये तुम्हारी फादर तक पहुंचना चाहते हैं और यही वज़ा है कि वो को पता चलता है कि इजेंट्स कितरह कैटिया की फादर ने उसकर कुछ एसी दुरां को पता चलता है कि उसकी फादर को लंग कैंसर हैं जो बाते सुनने की बात कैटिया अपने कटी किये गए डॉक्यूमेंट्स को देखने लगे और उसे अंताजा हो जाता है कि इस टाइम उसकी फादर कहां पर है लेकिन इससे पहले कि जोन उसे कुछ पूछ पाता 47 दर्वाजा तोड़कर अंदर आ जाता है और जोन को अपने सामन उसे बताता है कि मैं तुम्हें मारना नहीं चाहता लेकिन वो लोग तुम्हें मार देंगे इसके बात 47 कैटिया को अपना हाथ आगे करने के लिए कहता है और 47 की हाथ मिलाते ही कैटिया को अपने बच्पन के कुछ विजिन्स आने लगते हैं तब उसे पता चलता है कि 47 प्रोग्राम का हिस्सा है ये सब कुछ बताने की बाद 47 वहां पर लगा जेट इंजिन आउन करकी वहां से चला जाता है इसलिए कैटिया उस जियर की साथ ही उस जट की तरफ खिचने लगती है लिकिन कुछी सेकिंड्स बाद कैटिया खुद को अजाद करने में काम्याब हो बाहर निकलने के बाद कीटया को 47 की बातों से पता चलता है कि उसे भी 47 की तरह खतरों से बचने के लिए प्रोग्राम किया गया है इसलिए 47 ने जान भूच कर उसे खत्रे में डाला था ताकि उसे अपने बच्पन के ट्रेनिंग याद आ सके अब कैटिया को भी समझ आ गई थी कि 47 ने उसे जो भी बताया है वो सब सच है इसकी बाद जब यह लोग यहां से निकल रहे थी तब ही उस और्गनाईजेशन के बेजी हुए कुछ लोग इने डूटते हुए यहां पर पहुँच जाते है यहां पर 47 बड़ी ही असानी से कैटिया की हल पले कर उन सब को मार डालता है लेकिन कुछ ही दिर के बाद वहां पर जोन भी पहुँच जाता है इसके बाद जोन और 47 के बेच लड़ाई होने लगती है तो इस लड़ाई के दुरान 47 को पता चलता है कि और्गनाईजेशन के लोगों ने जोन पर भी एक्सपेरिमेंट्स किये हुए है इसलिए उसकी बोड़ी काफि स्ट्रोंग हो गई है बिल्कुल बुलिट प्रूफ जैकिट की तरह और यही वज़ा थी कि वो अब तक मरा नहीं था बलके जिन्दा था यहां भी 47 कैटिया की मदद से जोन को भी होश करके वहां से निकल जाता है वहां से निकलने की बाद 47 कैटिया से उसके फादर की लोकेशन की बारे में पोचता है तब ही सुनकर कैटिया 47 को कहती है कि तुम उससे पहले वादा करो कि तुम मेरे फादर को नहीं मारोगे तो यहां पर 47 उसकी बात माल लेता है तब कैटिया कहती है कि इस वक्त मेरे फादर सिंगापूर में है उदर हम जोन को देखती है जो कैटिया की होटेल ट्रूम की तलाशी ले रहा था वहां मुझूद डॉक्यूमेट्स को देखकर जोन को भी आइडिया हो जाता है कि लिट वैंग को इस टाइम सिंगापूर में हो सकता है तो इसलिए वो ये बात अपने हैट यानि और्गनाइजिशन की हैट को बता देता है नेक्स सीन में हम 47 और कैटिया को सिंगापूर की एरपूर्ट से निकलते हुए देखते हैं अब यहां पर 47 को पता था कि यहां पर लगए कैमरा की मदद से उस और्गनाइजिशन की लोग इन्हें देख सकते हैं इसलिए 47 को कहता है कि तुम्हें भी यहां पर लगए कैमरा से बचते हुए निकलना होगा कैटिया उसे पुछती है क्या तुम इन्सान हो क्योंकि मैंने सुना है कि एजेंट्स में कोई भी फिलिंग्स नहीं पाई जाती लेकिन 47 के पास उसके इस सवाल का कोई भी जवाब नहीं होता 47 यह कहकर वहां से उठ जाता है कि अभी मुझे सोने के लिए जाना है नेक्स टी और्गिनाइजिशन के बेजी हुई लोग इन पर अटेक कर दीते हैं यहां भी 47 कुछी देर में उन सब को मार डालता है भी 47 कैटिया को लेकर वहां से निकल जाता है और लिफ्ट में जाते टाइम 47 चाको के बतले में एक बच्ची से उसका इनहेलर ले ले लेता है क्योंकि कैटिया ने उसे बताया होता है कि लिट वैंको को लांग कैंसर है तो इसलिए 47 को लगता है कि यह इनहेलर कभी भी उसके काम आ सकता है इसके बाद वो लोग उस लोकेशन पर पहुन जाते हैं जहाप लिट वैंको रहता था इस जगह पर चारों तरफ काफी सरे फ्लावर्स लगे हुए थी अब लिट वैंको ने इस जगह को इसलिए जूस किया ताकि उसे सांस लेने में असानी हो अपने फादर से मिलते ही कैटिया उन से पूछती है कि आखिर आपने मुझे क्यों चुड़ा मैं तो आपकी बेटी थी तब लिट वैंको कहता है क्योंकि मैं नहीं चाहता था कि मेरी बज़े से तुम भीमारी जाओ अपने फादर की बातों से कैटिया को पता चलता है कि कैटिया की मदर कभी भी मा नहीं बन सकती थी लेकिन उने अपने लिए एक बच्चा चाहिए था इसलिए लिट वैंको ने कैटिया को बनाया लेकिन यहां पर कैटिया अपनी फादर से कहते हैं यह आपको नहीं मारेगा लेकिन तभी कुछ लोग वहां पर आकर लिट वैंगो पर अटेक कर दीते हैं इसलिए अब यह लोग पार्किंग एरिया की तरफ भागने लगते हैं तो पार्किंग एरिया से निकलते टाइम उस के बीज़े हुए कुछ लोग इन पर अटेक कर दीते हैं और इन्हीं लोगों में जौन भी शामिल था यहां पर भी 47 की पावर्स का यूज करके फिर से इन लोगों से बच जाता है इसे दुरान लिट वैंगों को भी पता चल जाता है कि वह और इजन्स बनाना चाहती है य लेकिन वो सारे ना कामियाब रहे और खुद ही मारे गए पार्किंग एरिया से निकलने की बाद फिर से कुछ लोग उन लोगों पर अटेक कर दीती हैं वो लोग चारों दरफ से इनकी गाड़ी को गेर लेती हैं तो इसलिए 47 गाड़ी से बाहर निकल कर उन पर फारिंग कर लेकर निकल जाती हैं लेकिन लिट वैंको के टांग में गोली लगने की वज़े से नहीं बाग पाता इसलिए 47 केटिया को लिट वैंको से दूर करने लगता है इसी दुरान हम 47 को लिट वैंको की पॉकिट में वो इनहेलर डालते हुए देखती हैं जो उसने लिफ्ट में एक बच्चे से लिया था नाइफ की बदले 47 और कैटिया की वहां से निकलने के बाद जोन लिट वैंको को पकड़ कर अपनी और्गनाइजेशन में ले जाता है लेकिन कैटिया अभी भी अपने फादर की पाल जाने की जिद करती है इसलिए 47 उसे बेहोश कर देता है अपन प्राद य्॑ के लिवार्यश को कर लिए अपन वोभी पर ओर दिखाई दीता है अभी तक उस ओरगनाइजेशन के लोगों को भी ये बात पता नहीं थी कि लिट्वैंको की बेटी कैटिया भी प्रोग्राम की गई थी जो कि अब तक का सबसे अडवांस्ट वर्जन है लेकिन अब 47 उन्हें ये बात बता दीता है वो ये भी बताता है कि एजेंट्स बनने का सीक्रेट उसके डियाने में चुपा हुआ है तो 47 उन लोगों करने लगती है लेकिन जैसे केटिया में मुझूद अपने फादर को देखती है तो चौपर को बिल्डिंग के अंदर घुसा दीती है अभी तक उस हैड को भी यहीं लग रहा था कि 47 के साथ उस चौपर में मुझूद था लेकिन उस चौपर में उन्हें कोई भी दिखाई नहीं देता चौपर से निकलने के बाद कैटिया वहां पर मुझूद सभी गार्ड्स को मारना शुरू कर दीती है यहां के सिच्वेशन को दीखती हुए जोन और कुछ गार्ड्स अपने हैड को सिक्योर्टी रूम में ले जाने की कोशिश कर रही होते हैं लेकिन अब तक 47 एमर्जनसी सर्विस की इम्प्लॉईस में मिलकर सेफटी रूम में पहुंच गया था उस हैड को अपने सामने दीखती ही 47 उस पर शूट कर दीता है लेकिन जोन अपना हाथ आगी करकी उस गोली को रोग दीता है और उस हैड को बचा लीता है जोन उस हैड को गार्ड्स के स चलाकी से जो उनको शोक लगाकर मार डालता है उदर कैट्रिया भी अपने फादर को डूड़ते हुए यहां पर पहुंच गई थी क्यूंकि वो हैड लिट वैंगो को चौपर में लेकर यहां से निकलने वाला था इसलिए अब यह दोनों यह दोनों यह दोनों वहां पर को खुद पर ले लीता है पिर उस गार्ट को मारने के बाद 47 वे उस चौपर की तरफ देखने लगता है उदर चौपर में बैठा लिट वैंगो अपने हाथ में मुझोद उस इनहेलर को देखने लगता है वो जानता था कि 47 ने किसी वज़ज़ से ही उसे इनहेलर दिया था वो ये भी जानता था कि अगर ही हैट बच गया तो वो दुबारा से केटिया को डूरने की कोशिश करेगा इसलिए लिट वैंगो उस इनहेलर को प्रेस कर दीता है जिसकी वज़ज़ से एक काफी बड़े बलास्ट की साथ वो पूरा चौपर तबाह हो जाता है और तब ही 47 के पास उसकी बॉस की कॉल आती है तो 47 अपनी बॉस को बताता है कि ट्रेंग को मारा गया है तब इसके बाद 47 की बॉस उसके दूसरे टार्गिट की बारे में पुछने लगती है लेकिन 47 उसकी बात का जवाब दिये बगए अपना मुबाइल बिल्डिक से नेची पहंग द बताता है कि मैंने यह जान पोचकर नहीं किया बल्कि प्रोग्राम को रोकने के लिए ऐसा करना ज़रूरी था इसके बाद यह दोनों लिफ्ट की तरफ जाने लगते हैं यहां पर 47 केटिया को बताता है कि यह पूरी बिल्डिंग ही हाइली ट्रेंट सोलजर से बरी हुई है जिस पर केटिया उसे कहती है कि नहीं तुम गलत हो क्योंकि यहां पर सिर्फ एक इंसान है और तभी सामने की लिफ्ट का दर्वाजा खुल जाता है तभी दोनों अपने सामने 47 जैसे दिखने वाले एक और एजेंट को पाते हैं जिसके बार कोड से हमें पता चलता है कि इस एजेंट का नंबर है 48 48 को देखते ही यह दोनों उसे शूट कर देते हैं और उनके शूट करने के साथ ही यह मूवी यही पर एंड हो जाती है थेंक्यू पर वाचिन